पाँच रुपये का नोट चंद मिनटों में चमका देगा आपकी किस्मत, कम समय में बना देगा लखपति। जानिए इसकी खासियत और बेचने का तरीका। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मिथिलेश कुमार। आज हम शेयर करने वाले विशेष टॉपिक जो अभी धल्ले से लोग नोट बेच करके पैसे कमाने का नया क्रेज ढूंढ रहे हैं, उसके लिए हम ये वीडियो बनाने जा रहे हैं। पाँच रुपये का नोट चंद मिनटों में चमका देगा आपकी किस्मत, कम समय में बना देगा लखपति। जानिए इसकी खासियत और बेचने का तरीका। अगर आप पुराने नोट को बेचकर लाखों रुपया कमाई करना चाहते हैं तो इस खबर को पूरा जानना होगा। आप भी बिना किसी परेशानी के कम समय में आधी से अधिक पैसे कमाकर मालामाल बन सकते हैं। पुराना नोट बेचकर कमा सकते हैं लाखों रुपया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर आपके पास भी पुराना नोट को जमा करने का शौक रखते हैं तो ये शौक आपको किस्मत बदल सकता है। अगर आपने भी कभी समय पे पाँच रुपये वाला tractor note संभाल कर रखा हो तो आप ऑनलाइन पोर्टल पर बेचकर लाखों रुपया तक कमाई कर सकते हैं। इस नोट को सेल के लिए रखने से पहले आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जानिए कैसे आप इस नोट को बेचकर लाखों रुपया कमाई कर सकते हैं। पाँच रुपये के नोट में होना चाहिए कुछ खासियत जो हम यहाँ पे इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। और इस वीडियो को लाइक लास्ट तक जब आप देखिएगा तो लास्ट में एक बहुत ही अच्छा चीज़ आपको बताएंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो इस वीडियो को लाइक लास्ट तक आपको जरूर देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान जो होता है ना बहुत ही खतरनाक होता है। इसीलिए पूरा वीडियो देखिए और पूरा ज्ञान लीजिए, जिससे कि आप फ्रॉड होने से भी बच सकते हैं। अगर आप भी कमा कम समय में अधिक से अधिक पैसे कमाने की चाह रखते हैं तो आप ऑनलाइन पोर्टल पर नोटों को बेचकर लाखों रुपए तक की कमाई करके मालामाल बन सकते हैं। अगर आपके पास भी खास पाँच रुपये का नोट है, इस खास पाँच रुपये के नोट में tractor बना होना चाहिए, साथ ही उसमें सात सौ छियासी नंबर भी लिखा होना चाहिए। इस नोट को एंटीक कैटेगरी में रेयर माना जाता है। इस सीरियल नंबर को काफ़ी पवित्र माना जाता है। अगर ऐसे नोट आपके पास भी रखे हो हैं तो आप इससे अधिक मुनाफा कमाकर मालामाल बन सकते हैं। आइए आपको बताते हैं कैसे आप भी आसान तरीके से बेचकर लाखों रुपया कमाई कर सकते हैं। ऑनलाइन पोर्टल पर नोट बेचने का आसान तरीका की बात करें फ्रेंड्स, तो पहला है पुराने नोट को बेचने के लिए आप कॉइन बाजार डॉट कॉम की ऑनलाइन साइट पर विजिट करें, जहां सेलर रूप में रजिस्टर करना होगा। इसके बाद मोबाइल नंबर दर्ज करना होगा। इसके बाद आप नोट की तस्वीर को अपलोड करने करके सेल पर लगा सकते हैं। अब आपका विज्ञापन प्रदर्शित हो जाएगा। इस प्रोसेस के बाद जो भी इस नोट को खरीदने में रुचि रखता है वो आपसे संपर्क करेगा। इसके बाद आप आसानी से पुराने नोटों को बेचकर लाखों रुपया कमाई करके मालामाल बन सकते हैं। और ये बहुत ही आसान तरीका फ्रेंड्स, और लोग रातों रात लखपति करोड़पति तक बन रहे हैं ऑनलाइन नोट्स बेचने का। अब बात है फ्रेंड्स, जो मैंने पहले बताया था कि वीडियो को लास्ट तक आप रहिएगा तो आपके लिए बहुत ही खास चीज़ आएगा। तो आपको बता दें दोस्तों कि आजकल फ्रॉड भी काफ़ी ज़्यादा चला हुआ है, तो इसके लिए आपको सावधान होना चाहिए, सतर्क रहना चाहिए, तभी आप इन सब ऑनलाइन जो नोट्स है, जो रेयर नोट है, उसे बेच करके पैसे कमा सकते हैं। पहला नंबर वन, जब भी आपके पास कहीं से कॉल आए तो उसे रिसीव करें, लेकिन उसको कभी भी ओटीपी।
ना बताएं। दूसरा नंबर फ्रेंड्स, अगर आपसे अकाउंट नंबर मांगता है कि मैं ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, आप मुझे एड्रेस लीजिए, इस पर पोस्ट कर लीजिए, तो अकाउंट नंबर दे दें, उससे किसी भी तरह का हानि नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स अकाउंट नंबर देने के बाद अगर आपके पास कोई ओटीपी इस टाइप का कुछ आता है या एटीएम का सीसीबी नंबर इस टाइप का कुछ पूछा जाता है तो आप कदापि ना बताएं, क्योंकि अकाउंट नंबर में पैसे डालने के लिए सिर्फ अकाउंट नंबर और बैंक डिटेल चाहिए, ना कुछ और चाहिए। तीसरा नंबर फ्रेंड्स, अगर कोई भी व्यक्ति आपके पास कॉल करके बोलता है कि मुझे एक्स्ट्रा पैसे चाहिए, ऑनलाइन एक्स्ट्रा पैसे आप दोगे तो आपका हम ये जो नोट्स है, ये कॉइन है, मैं जल्दी सेल करवा दूंगा, तो ये फ्रॉड है फ्रेंड्स, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो इसीलिए फ्रेंड्स कभी भी एक चवन्नी एक अठन्नी किसी को ऑनलाइन आप पैसे सेल करने के लिए कभी किसी को ना दें, नहीं तो आप फ्रॉड्स का शिकार हो सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिए और आपके पास जो भी कॉइन करेंसी अवेलेबल है उस वीडियो के नीचे जरूर कमेंट कीजिए, जिससे कि उन सभी रिच तक पहुंच सके और मुझे भी कुछ ऐसा रियल आपके नोट कॉइन में मिलेगा तो हम आपसे कांटेक्ट करने का जरूर भरसक कोशिश करेंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स, जिससे कि बायर और सेलर तक ये वीडियो आसानी से पहुंच सके और बायर भी यहाँ पे आकर के आपसे कांटेक्ट कर सके। तो आज का वीडियो यहीं तक, आज के वीडियो के लिए हमारे चैनल में बने। Thanks for watching दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।